बुरहान, ये सब क्या था? सज्जाद बुरहान से पूछ रहा था। मैं छत पर लाइटिंग करने गया तो मैंने देखा वो उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसको रोका। बुरहान, रोकना अलग चीज़ होती है और मारना अलग चीज़। तुम्हें समझ नहीं आता क्या? तुमने उसे इतना मारा कि उसके चेहरे से खून निकलना शुरू हो गया और तुम कह रहे हो कि तुम उसे रोक रहे थे? वो ज़ोर से बोल रहा था। तो क्या करता? वहाँ तमाशा देखता रहता? वो उस लड़की के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। वो लड़की उसको दूर कर रही थी, लेकिन वो नहीं हो रहा था और मैं वहाँ पे तमाशा देखता रहता। ये कहना चाहते हो तुम? मैंने ऐसा भी कुछ नहीं कहा, लेकिन तुम आकर हमें बताते, हम देख लेते उसे। क्या देखते तुम बताओ? सज्जाद, मेरा दिमाग ख़राब ना करो, तुम जानते हो कि मैंने कुछ गलत नहीं किया। हाँ मेरा तरीका गलत था, मगर वो ये डिज़र्व करता था। वो बेगैरत आदमी सब लोगों के आने पर मुकर गया और सारे इल्ज़ाम मुझ पर और उस लड़की पे डाल दिया। मुझे तो उस लड़की का नाम तक नहीं पता हो। और वो कह रहा था कि मेरा और उसका, वो आगे रुक गया। सादिया बेगम दरवाजे से अंदर आई। वो दोनों चुप हो गए, लेकिन उन दोनों वो दोनों इतनी ज़ोर से बोल रहे थे कि सादिया बेगम के कानों तक उनकी आवाज़ पहुंच गई थी। बुरहान ने उन्हें अंदर आते देखा तो खामोश हो गया। बुरहान, सादिया बेगम ने उसे देखते हुए कहा, तुम जानते हो एक लड़की के लिए सबसे ज़रूरी क्या चीज़ होती है? बुरहान गहरी नज़रों से उनकी आंखों में देख रहा था। सज्जाद चुप खड़ा था। उसकी इज्जत। मैं मानती हूँ तुमने कुछ गलत नहीं किया, तुम्हारा इरादा ठीक था मगर अंदाज गलत। तुमने ये नहीं सोचा इस तरह करने से उस लड़की की इज्जत पे बात आ जाएगी? यहाँ शायद, या शायद आगे बोलते हुए वो रुकी। आ गई है। मर्द एक गुसल से पाक हो जाता है, मगर औरत के दामन पे खून का छींटा भी कोई देख ले तो बात उसके किरदार पर आ जाती है। मर्द अगर गलत करके भी आ जाए तो कोई उससे कुछ नहीं कहता। औरत बेकसूर होकर भी गुनाहगार ठहराई जाती है। जो हुआ वो गलत हुआ। हम सुबह जाकर सारा मामला उनको समझाएंगे। अम्मी, क्या ज़रूरत है? वो आगे बोलने ही लगा था कि सादिया बेगम बोल पड़ी, बात उसकी इज्जत की है। वो ये बोल कर बाहर जाने लगी तो सज्जाद बुरहान की तरफ मुतवज्जे हुआ। यार, आंटी ठीक कह रही हैं, उस लड़की का कोई कसूर नहीं, लेकिन फिर भी सब उसे गलत समझ रहे हैं। तुम जानते हो वो लड़की यतीम है, कोई सहारा नहीं है उसका। उसकी बात पर कोई यकीन भी नहीं करेगा। बेहतर होगा कि कल जाके सारा मामला ठीक करवाओ ताकि फिर कोई मुसीबत ना बने। बुरहान ने नफ़ी में सर हिलाया। उस पार चांद चमक रहा था, तारों ने पूरा आसमान रोशन किया हुआ था। किसी को उस चांदनी रात में नींद नहीं आई। मैं आज भी तुम्हें देखने के लिए ऐसे तरसती हूँ जैसे एक सहरा का पला बिच्छू समंदर को देखने के लिए तरसता है, जैसे मरने वाला ज़िंदगी के लिए तरसता है, जैसे किसी गरीब का बच्चा खिलौनों के लिए तरसता है। माहम चांद की तरफ देख कर बोल रही थी, आंखें नम थी। परीशे नमाज परीशे नमाज पढ़ ली तो फिर दुआ मांगने लगी। अल्लाह जी, आपको तो पता है ना कि मैंने कुछ नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ, कोई मेरी बात पर यकीन नहीं करेगा, लेकिन तू तो मालिक है ना, तू मेरी बेकसूरी साबित कर दे, मैंने कुछ भी नहीं किया। वो रो रो के दहाइयाँ दे रही थी। फ़ायज़ा का रिश्ता टूट चुका था। फ़ायज़ा को बुरा लगा था, मगर वो खुद को टूटने नहीं दे सकती थी।
क्योंकि वो जानती थी अगर वो ये ज़ाहिर करेगी कि उसे तकलीफ़ हुई है तो परीशे खुद को गुनाहगार ठहराने लगेगी इस सब का। बुरहान भी वो वाक़या सोचे जा रहा था, उसको समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हुआ कैसे, कब हुआ। एक लड़की के साथ कुछ गलत होने जा रहा था, उसे गुस्सा आया, उसने उसे मारा और उस लड़की को बचा लिया, लेकिन क्यों क्यों किया मैंने ये? मुझे बहुत गुस्सा आया था, मुझे समझ नहीं आ रहा था, वो दिल ही दिल में कह रहा था। आज की रात नींद किसी के नसीब में नहीं थी, जितनी गहरी रात थी उन सब की ज़िंदगियाँ भी उतनी ही स्याह थी। सुबह हो चुकी थी, हर तरफ रोशनी फैल गई थी। तुम निकलो इस घर से, तुम्हारी वजह से हुआ है ये सब, तुमने ही किया है। ताई परीशे का हाथ पकड़कर उसे घर के सहन में ले आई थी। ताई अम्मी, मैंने कुछ नहीं किया, यकीन करें मुझ पे, मैं बेकसूर हूँ। ताई अम्मी, वो अपनी बेकसूरी साबित करने की कोशिश कर रही थी। तुम्हारी वजह से मेरी बेटी की शादी टूट गई, अब कौन करेगा मेरी बेटी से शादी बताओ? तुम्हारी वजह से सब हुआ है। काश अपने माँ बाप के साथ तुम भी बचपन में मर जाती और हम पर यह अजाब कभी ना आता। अम्मी छोड़े इसका हाथ, क्या कर रही हैं आप? फायजा बीच में आई और परीशे का हाथ छुड़वाया। अम्मी जो भी हुआ है अल्लाह की मर्ज़ी है, जो कुछ भी होता है उसमें अल्लाह की मसलहत होती है। शायद वो मेरे लिए बेहतर नहीं था, इसीलिए मेरी शादी नहीं हुई उससे। ये चीज़ आप लोगों को क्यों समझ नहीं आती कि हर चीज़ अल्लाह की मर्ज़ी से होती है, ना कि इंसान की मर्ज़ी से। वो बाकायदा चीख कर बोल रही थी, तुम चुप करो, तुम्हारी वजह से हुआ है, तुमने ही इसे सर पे चढ़ाया है। ताई फायजा पर गुस्सा करने लगी। परीशे की आंखों से आंसू गिरे थे जैसे तेज़ बारिश में कतरे गिरते हैं। मैं इसको एक मिनट अपने घर में बर्दाश्त नहीं करूंगी। ताई का आज पारा सातवें आसमान पर था। क्या सोचा था मैंने, तुम्हारी शादी करूंगी, एक बोझ सर से उतरेगा, उसके बाद माहम के बारे में सोचूंगी, उसामा की पढ़ाई पूरी होने के बाद वो नौकरी करेगा और हमारे हालात ठीक हो जाएंगे। लेकिन सब बर्बाद कर दिया इसने, और इस मासूम बच्चे पर भी उसने इतना घटिया इल्ज़ाम लगा दिया। बोझ? अम्मी मैं खुद करती हूँ सब कुछ, आप लोगों के भी अखराजात मैं उठाती हूँ ना। मैंने कभी आप लोगों को बोझ समझा, मगर आप क्या मुझे बोझ समझती हैं जो अपने सर से उतार रही थी? फायजा की आंखों में बेयकीनी उतरी। और आप मासूम कहती हैं उसे जो इतने सालों तक इसे डराता रहा। उसने क्या समझा, बिन माँ बाप की बच्ची है तो जो चाहे कर सकता है। मैं तो आज उसके घर जाके ऐसा सुनाऊंगी ना कि इसके साथ नस्लें याद रखेगी। मैंने परीशे को कभी अपनी कज़न नहीं समझा, वो बहनों से बढ़कर है मेरे लिए। मैंने उसे माओ की तरह पाला है और उसने गलत नज़र रखी इस पे, और आप मासूम कहती हैं। वाह अम्मी, आफरीन हो आपकी अकल पर। फायजा के लहजे में गुस्सा उतर आया था। माहम शोर सुनकर बाहर आई थी। बाहर आती ही सबसे पहली नज़र परीशे पर पड़ी तो आंखों में गुस्सा भर आया और दिल ही दिल में उसे सुकून महसूस हो रहा था, साथ में गुस्सा भी था। जो हो रहा है तुम्हारे साथ सही हो रहा है, तुम्हारी वजह से बुरहान पर कितना घटिया इल्ज़ाम लगा है, वो और तुम, मैं तो सोच भी नहीं सकती।
बुरहान की चॉइस इतनी ख़राब नहीं हो सकती। माहम को परीशे कुछ खास पसंद नहीं थी, मगर कभी उससे नफ़रत नहीं की थी। जो भी उसे कपड़े टाइट हो जाते वो उसे दे देती, अपनी यूज़ की हुई चीज़ें जो फेंकने जैसी होती वो उसे दे देती। उसे वो अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन इस वक्त माहम को उससे नफ़रत हो रही थी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। कौन? ताई अम्मी ज़ोर से चिल्लाई। हम अंदर आ सकते हैं? बाहर एक औरत ब्लू कलर की शलवार कमीज ज़ेबे तन किए हुई थी, चेहरे पर सकाफ किया था जिससे बाल नज़र नहीं आते थे और उनके साथ एक लड़का था, फिट बॉडी वाला हैंडसम सा लड़का। ताई की नज़र जैसी उस लड़के पर पड़ी तो गुस्से से बोली, तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बुरहान तो वहीं चुप खड़ा रहा। सादिया बेगम ने अंदर आने की इजाज़त तलब की। माहम को खुशी हुई थी, मगर वो ये बात जानने से कासिर थी कि बुरहान की अम्मी क्यों आई हैं। देखिए बहन, मुझे आपसे ज़रूरी बात, आप मेरी बात सुने, हिम्मत कैसे हुई मेरे घर आने की? ताई ने सादिया की बात काट गए अपनी बात शुरू की। फायजा ने उनको बैठने का इशारा किया और ताई को बोला, अम्मी सुन तो ले, क्या काम है इनको? इस लड़के ने रात को जो किया था उसके बाद कुछ सुनना बाकी है, बताओ। वो ऊंची आवाज़ में बोली तो सादिया बेगम ने दूर खड़ी एक सहमी हुई लड़की जिसकी आंखें लाल हुई थी उस पर डाली। पहले बुरहान को देखा, फिर सज्जाद को। सज्जाद इशारे से समझ गया था कि वो क्या पूछना चाह रही है। उसने हाँ में सर हिलाया। देखिए, आपको कुछ गलत फहमी हुई है, कल जो कुछ भी हुआ उसमें ना मेरे बेटे का कोई कसूर है और ना ही आपकी बेटी। वो आगे बोलने लगी थी कि ताई ने उन्हें रोका। मेरी बेटी नहीं है वो, मेरी बेटी ऐसी कुछ हरकत कर ही नहीं सकती। सज्जाद ने एक नज़र दूर खड़ी हुई माहम पे डाली और दिल में ये कहने लगा, आपकी बेटी क्या क्या कर सकती है वो आप अभी जानती नहीं है। वो दिल में सोचते हुए बुरहान की तरफ नज़र घुमाई जो अपने जूतों की तरफ देख रहा था। मैं अपने बेटे को अच्छे तरीके से जानती हूँ, थोड़ा जज्बाती है, कुछ गलत होते हुए देखता है तो काबू नहीं रख पाता। गलत? गलत तो इसने किया, खुद गलती करते हुए पकड़ा गया तो सारा इल्ज़ाम इसने आस पर लगा दिया। ये तो वही बात होगी, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आप मेरी बात सुने, मुझे कुछ। वो आगे बोलने लगी थी कि फायजा ने धीरे से उनके कान में सरगोशी की। अम्मी, इनकी एक बार बात आराम से सुन ले, फिर आपने जो करना है आप कर लीजिएगा, खुदा के लिए। फायजा मिन्नत भरे अंदाज में कह रही थी तो ताई चुप कर गई। मैं सच कह रहा हूँ, कल मैंने यही देखा था कि वो उसके साथ। वो आगे बोलते हुए रुका, नज़रें उठाई तो सामने खड़ी परीशे पर पड़ी, जिसने कल के कपड़े पहने हुए थे, बाल दुपट्टे से बाहर आ रहे थे, गाल गुलाबी, आंखें लाल हो चुकी थी जैसे कि बहुत ज़्यादा रोई हो, जिस्म पूरा कांप रहा था और वो बिल्कुल मासूम बच्ची लग रही थी। एक नज़र उसको देखने के बाद उसने नज़रें फिर से झुका ली। वो उसे देख नहीं पाया, लेकिन क्यों क्यों उसने उसे नहीं देख पा रहा था? क्यों उसे तकलीफ़ हो रही थी? उसे तकलीफ़ में देखकर ये बात उसे भी समझ नहीं आ रही थी। हाँ मियाँ, कल तुम और ये बीवी छत पे जो कर रहे थे उस बच्चे ने।
वो आगे बोलने ही लगी थी कि बुरहान भड़क के उठा, सब खामोश हो गए। आप किसी के किरदार पर बात कर रही हैं और जिस लड़की के किरदार पर बात कर रही हैं, वो आपके हाथों में पली हुई है। आपने ही उसे पाला है कि आपको अपनी तरबियत पर भरोसा नहीं है। क्या आपने उसकी अच्छी तरबियत की है या नहीं? आप उसके किरदार पर बात कर रही हैं, इससे यही साबित होता है कि आपको इस पर भरोसा नहीं, तो फिर आपको अपनी तरबियत पर भी नज़र रखनी चाहिए। वो स्पीड में बोले जा रहा था, चारों तरफ सन्नाटा फैल गया था। बुरहान गुस्से में था, दूर खड़ी माहम पत्थर बन गई थी। उसका सर फटने लगा था, उसको समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। बुरहान उसकी इतनी साइड क्यों ले रहा है? मुझे पता है उसका और बुरहान का कुछ भी नहीं है, मगर बुरहान ऐसा क्यों कर रहा है? ताई हैरान हो गई थी। फायजा ने उनका हाथ थपथपाया तो जैसे वो किसी ख्वाब से बेदार हुई, अपने हवास संभाले और बोलने लगी, जब तक ये इस घर में इस घर में कुछ अच्छा नहीं हो सकता, मेरी बेटियां यहीं पड़ी रह जाएंगी, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैंने सोच लिया है, लाइबा ने अपने बेटे के लिए परीशे का हाथ मांगा था, बस उनको आज ही बुला के आज ही निकाह सादगी से पढ़वा के इसे रवाना करती हूँ, सोच लिया है मैंने। वो ये बोल ही रही थी कि फायजा आगे से बोल पड़ी, अम्मी। वो हैरानी से बोल रही थी, आप जानती हैं उनका बेटा शराबी है, जुआ खेलता है, लड़कियों को छेड़ता है, जेल भी जा चुका है, कौन सा ऐसा गलत काम नहीं है जो उसने नहीं किया, और आप उससे इसकी शादी करा के इसकी ज़िंदगी क्यों बर्बाद करना चाहती है? परीशे वही बुत बनी खड़ी थी, उसे किसी चीज़ का होश नहीं था, उसे ये भी नहीं पता था कि क्या बातें हो रही हैं। उसे रोना आ रहा था और दिल ही दिल में अल्लाह से शिकायतें किए जा रही थी कि उसके साथ ऐसा क्यों होता है। आप ही कहती है अल्लाह जिनसे मोहब्बत करते हैं उन पर तकलीफ़ें लाते हैं और फिर उन तकलीफ़ों को हटा देता है, तो मेरी तकलीफ़ें कब ख़त्म होगी, कब हटेंगी, कब मैं एक अच्छी ज़िंदगी जीऊँगी? वो यही सोच रही थी। तुम चुप करो, मुझे इस बला को जल्दी से इस घर से रवाना करना है, मेरा बस चले तो किसी भी ऐरे गैरे से इसको ब्याह दूँ। तुम शुक्र करो लाइबा ने अपने बेटे के लिए इसका रिश्ता मांगा है, कोई जहेज़ वहेज़ भी नहीं लेगी, इसको दफ़ा करो इस घर से, फिर ही मुझे सुकून मिलेगा। सादिया बेगम, बुरहान और सज्जाद वही चुपचाप सारी बातें सुन रहे थे। बुरहान को बुरा लगा था। बुरहान ने एक नज़र दूर खड़ी परीशे पे डाली तो बुरहान का दिल जैसे बाहर आने को हुआ। उसकी आंखों से आंसू बहना फिर से शुरू हो गए थे। बुरहान का बस नहीं चल रहा था कि उसे जाके चुप करवा दे। ये चीज़, ये बेकरारी सज्जाद ने भी नोट की थी, लेकिन बुरहान को समझ नहीं आ रहा था कि उसे उस लड़की से क्यों इतनी हमदर्दी है। हालांकि उनकी पहली मुलाकात बहुत बुरी रही थी, जिसमें बुरहान ने उसे पागल भी कहा था और बुरहान को वो लड़की शदीद बुरी लगी थी, मगर कल और आज उसे तकलीफ में देकर बुरहान को जैसे तकलीफ हो रही थी। वो सुबह उन सब के लिए हरगिज़ खुशगवार नहीं थी। सब वही अपनी सोचों में गुम थे। ताई दरवाजे से अंदर आई और परीशे का बाजू ज़ोर से पकड़ा और आगे खींचा। वो झटका खाकर आगे बढ़ी। आंसू उसकी आंखों से टिप टिप बरसे जा रहे थे। ताई अम्मी, मुझे दर्द हो रहा है, खुदा के लिए मेरा हाथ छोड़ दे, मुझे दर्द हो रहा है। ताई को रहम नहीं आया, खींच कर उसे आगे की तरफ किया। इस लड़के के लिए तूने ये सब किया था ना, तेरे और इस लड़के की वजह से मेरी बेटी का रिश्ता टूट गया, शादी होते रह गई। तुझे इसके पास जाना है ना, तू जा, हमारा पीछा छोड़ दे। अभी काजी को बुला के दो बोल बढ़ा के दफ़ा करती हूँ तुम्हें घर से। फायजा आगे बढ़ी तो ताई ने गिरा कर उसे बोला, तुम चुप कर जाओ, अपनी ज़िंदगी इसके पीछे ख़राब कर चुकी हो तुम। मेरे दो फ़र्ज़ है, मैं तुम लोगों को रुखसत कर दूँगी तो सुकून से मर पाऊँगी मैं, लेकिन जब तक ज़िंदा हूँ मेरी तकलीफ़ें मत बढ़ाओ तुम लोग। वो चीख कर बोल रही थी। पीछे खड़ी माहम सुन पड़ गई थी। उसके पाँव के नीचे से ज़मीन जैसे किसी ने निकाल ली हो। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था, आंखों में खून उतर आया था और उन्हीं आंखों से उसको देख रही थी जिसकी आंखें झुकी हुई थी। वो चुप करके सारी बात सुन रहा था। उसकी माँ ने उसके हाथ पर हाथ रखा। मेरे साथ आओ, मुझे बात करनी है तुमसे। अम्मी, ये सब क्या हो रहा है? ये क्या कह रही है? मैं ऐसा कुछ नहीं चाहता और ना ही मेरा उस लड़की। तुम निकाह करोगे उस लड़की से। वो आगे बोलने ही लगा था कि सादिया बेगम ने फैसला सुना दिया। अम्मी, वो बेयकीनी से उनकी तरफ देख रहा था। मैं उस लड़की को नहीं जानता, मुझे नहीं पता कौन है वो, और आप कह रही है कि मैं शादी। उसके सर पर जैसे किसी ने बम फोड़ा था। बुरहान, मेरी बात सुनो, उस लड़की की इज्जत पे बात आई है, हमें उसकी इज्जत बचानी चाहिए। मैं जानती हूँ तुम बेकसूर हो, तुमने कुछ भी नहीं किया। जी ऐसा ही है, मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया, तो मुझे क्यों सज़ा मिल रही है? वो गुस्से से बोल रहा था। वो ज़मीन पे भारी पाँव रखते हुए कमरे की तरफ जा रही थी। दरवाज़ा बंद करके आईने की तरफ खुद को देखने लगी। आईने में अपना अक्स दिख रहा था। वो नहीं करेगा, वो हरगिज़ शादी नहीं करेगा, वो तो मेरा है, सिर्फ मेरा। और अम्मी, उसे गुस्सा आ रहा था। वो किसी भी अरे गैरे से शादी करवा देती, लेकिन उन्हें क्या यही मिला था शादी के लिए? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं होने दूंगी। मैं उससे मोहब्बत करती हूँ और वो वो आईने की तरफ देखने लगी तो ऐसा महसूस हो रहा था कि सामने कोई उससे सवाल कर रहा है। क्या वो तुमसे मोहब्बत करता है? तुम्हारा मोहब्बत करना काफ़ी नहीं है, उसे इसे एक तरफा मोहब्बत कहते हैं जो तुमने की है। मगर वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो मुझे पसंद करता है। वो दीवाना वार कह रही थी, वो मुझे पसंद करता है, करता है। फिर जैसे तेज़ हवाओं के बाद बारिश शुरू होती है वैसे ही उसकी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए। क्यों क्यों उसे मुझसे मोहब्बत नहीं होती? क्यों वो मेरी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं देता? मुझे वो हर हाल में कबूल है, मगर मैं उसे किसी हाल में भी कबूल नहीं। मैं नहीं रह सकती उसके बगैर। या अल्लाह, मेरा दिल बंद हो जाएगा। वो अपना हाथ दीवार पे मारे रोए जा रही। वो बेयकीनी से उनकी तरफ देख रहा था। बुरहान, याद रखो, मर्द अगर गुनाह करके आता है ना तो वो एक गुस्ल से पाक हो जाता है, मगर औरत के दामन पे खून का छींटा भी किसी को नज़र आ जाए तो वो बद किरदार कहलाई जाती है। उस बच्चे की इज्जत पे बात आई है और याद रखो उस पर तुम्हारा भी नाम लिया जा रहा है। तुम अपनी आंखों से देख रहे हो, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोल रहा, मगर उस बच्ची, वो सेहन में खड़ी हुई परीशे की तरफ इशारा करके बोल रही थी, उसकी हालत देखो, उसके साथ क्या सलूक हो रहा है वो देखो, और फिर अपना फैसला लेना कि तुमने क्या करना है। तुम जानते हो अल्लाह ताला के करीब ज़्यादातर वो लोग होते हैं जो दूसरों की इज्ज़त बचाए, चाहे उसमें इंसान का अपना ही नुकसान क्यों ना हो, मगर किसी की इज्ज़त बचाना बहुत अफजल अमल है। आगे फैसला तुम्हारा है। वो ये कहकर अंदर की तरफ बढ़ने लगी तो पीछे से बुरहान की आवाज़ आई, मैं कर लेता हूँ, मगर वो आगे खुशी से बढ़ने ही लगी थी कि बुरहान का मगर सुन लिया। मगर क्या? सूरज उसी तरह आसमान में चमक रहा था, पत्तों से हवा के झोंके टकरा रहे थे। सादिया बेगम ने बुरहान की तरफ़ गहरी आँखों से देखते हुए पूछा, मगर क्या? कुछ देर सहन में सन्नाटा रहा, उसके बाद बुरहान बोला, मुझसे वादा करें कि जब भी मुझे आपकी ज़रूरत पड़ेगी, आगे चल के आप मेरा साथ देगी। आगे चल के क्या मतलब है इस बात का बुरहान? अम्मी, आप वादा करें, आप मेरा साथ देंगी। आगे आपको सब पता चल जाएगा। पहले तो वो बुरहान की तरफ़ देख रही थी और सोच रही थी, ऐसी कौन सी बात होगी जो बुरहान को लग रहा है कि मैं उसका साथ नहीं दूँगी, इसलिए उससे मुझसे वादा लेने की ज़रूरत पड़ गई। वो आगे पूछने ही लगी थी कि सहन से चीखने की आवाज़ें फिर शुरू हो गई। ताई अम्मी, मैंने कुछ नहीं किया, खुदा के लिए मेरे साथ ऐसा न करे, मैंने नहीं किया कुछ, कोई मुझ पर यकीन क्यों नहीं कर रहा, मैंने कुछ नहीं किया। वो गिड़गिड़ा कर अपनी बेकसूरी की दहाइयाँ दे रही थी। अम्मी, आप ऐसा नहीं कर सकती, आप ऐसे कैसे कर सकती हैं, आपकी अपनी भी बेटियाँ हैं, खुदा से डरे कहीं ये कल को आपकी अपनी बेटियों के सामने ना आ जाए। फायजा ताई को एहसास दिलाने की कोशिश कर रही थी। मैंने तुमसे कह दिया फायजा चुप रहो, मैं जो कर रही हूँ ठीक कर रही हूँ, कम से कम इस बला से तो जान छूटेगी। माहम अचानक से कमरे से निकली। अम्मी मेरे साथ चले, मुझे बात करनी है आपसे। वो सीधा आके ताई को कहने लगी, मुझे कोई बात नहीं सुननी आया तुम्हें समझ? मैं इसकी सफाइयाँ नहीं देना चाहती, ना इसके हक में बात कर रही हूँ, आप मेरे साथ चलें तो सही। अब की बार वो ऊँची आवाज़ में बोली। वो कमरे की तरफ़ जाने लगी तो फायजा ने माहम का हाथ पकड़ के उसे रोका। अम्मी को रोक लो, ऐसा मत करने दो उन्हें। माहम ने तसल्ली भरे अंदाज में फायजा को बोला, आप फिक्र मत करें, ऐसा कुछ नहीं होगा और ना मैं कभी ऐसा होने दूँगी। फायजा के चेहरे पर ज़ख्मी मुस्कुराहट थी। वो कमरे की तरफ़ जाने लगी। बुरहान और सादिया बेगम सहन की तरफ़ आ रहे थे। वो उनको देखकर उनकी तरफ़ बढ़ गई। अम्मी पहले मेरी बात सुन ले। माहम ने रोकना चाहा मगर वो ना रुकी। उसका दिल डूब रहा था, कुछ था जो गलत होने वाला था। उसकी आँखों में आंसू का समंदर नज़र आ रहा था जो बस अब बहने ही वाला हो। उसे डर लग रहा था कि नहीं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। वो खुद को तसल्लियाँ दे रही थी। सादिया बेगम ने परीशे को अपनी तरफ बुलाया। वो घबराई हुई थी, माहम के पीछे छुपी हुई थी। जब उन्होंने इशारा किया तो आंखें उठाकर उन्हें देखने लगी। बेटा मेरे पास आओ। वो बहुत प्यार से उन्हें अपनी तरफ बुला रही थी। परीशे का हाथ अपने हाथ में रखा। बेटा मुझे पता है तुम्हारे वालदैन नहीं है, मगर तुम मुझे अपनी माँ समझ सकती हो। तुम बिल्कुल मेरी बेटियों की तरह हो। मैं अल्लाह से हमेशा ये दुआ करती थी कि काश मेरी कोई बेटी होती जिसको मैं बहुत प्यार से रखती, और शायद वो दुआ कबूल हो गई। वो अल्फाज थे या पत्थर जो माहम के ऊपर गिराए जा रहे थे। उसका सर भारी हो चुका था, जैसे किसी ने वज़नदार पत्थर उसके सर पर रख दिया हो। उसका मुंह खुल चुका था, वो हैरान थी। सादिया बेगम की बात सुनकर फायजा को एहसास हुआ वो परीशे का बहुत एहसास करती हैं और उसे वो मकाम देंगी जो वो डिज़र्व करती है।
उनके इन अल्फाजों ने उसके दिल में उस रिश्ते की हमायत करने का रोशन बीज उगाया था। सज्जाद, सादिया बेगम ने सज्जाद को बुलाया तो वो आगे की तरफ आया। जी, काजी को ले आओ और अपने साथ कुछ गवाह भी लाना, वो हुक्म जारी कर चुकी थी। सज्जाद बाहर की तरफ जाने लगा। बुरहान तो वही बुत बना खड़ा था, ना किसी को देख रहा था ना किसी की नज़रों को, लेकिन कुछ नज़रें थीं जो सिर्फ बुरहान को देख रही थी। फ़ायज़ा ने परीशे का हाथ पकड़ा और अंदर की तरफ ले जाने लगी। सब वहीं बैठे रहे, किसी के दिल जुड़ गए थे तो किसी के दिल टूट गए थे। फ़र्क इतना था कि किसी को दिल टूटने की आवाज़ नहीं आई और किसी को दिल जुड़ने की पन्नियाँ नज़र नहीं आई। फ़ायज़ा ने अपनी शादी का जोड़ा परीशे को थमाया और कहा, जाओ इसको पहन कर आ जाओ। आप ही ये शादी का है। वो हैरान हुई। तो मेरी गुड़िया तुम्हारी शादी हो रही है तो तुम शादी का ही जोड़ा पहनोगी ना? मैंने शादी नहीं करनी, मैं नहीं करना चाहती। आप समझे मेरी बात, मैंने कुछ वो आगे बोलने ही लगी थी कि फ़ायज़ा ने उसे चुप करवाया। तुमने कुछ नहीं किया, मुझे पता है, मगर मगर क्या? मेरी गुड़िया, वो लोग बहुत अच्छे हैं, तुमने देखा ना वो तुम्हारा कितना ख्याल करती है, मुझे यकीन है जिस एहसास कमतरी का तुम यहाँ शिकार थी वहाँ पर तुम्हें नहीं होगी। जो माँ का प्यार तुम्हें कभी नहीं मिला वो तुम्हें देंगी, वो तुम्हें बहुत खुश रखेंगी। और वो वो आगे बोलते हुए रुकी। वो लड़का, फ़ायज़ा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। वो लड़का तुम्हारा होने वाला शोहर है। मुझे नहीं पसंद वो लड़का, बिल्कुल भी नहीं पसंद। आप जानती हो उस दिन बाज़ार में वो लड़ाई। मेरी गुड़िया, मेरी बात सुनो, वो उसको चुप कराते हुए उसे समझा रही थी। इंसान की ज़िंदगी के बहुत सारे मरहले होते हैं जो इंसान को पार करने होते हैं। अगर वो उनको कामयाबी से पार नहीं करते तो उन्हें नाकाम कहा जाता है। हम जो देखते हैं कभी कभार वो चीज़ सच नहीं होती है, हम उस काम का मतलब गलत समझ बैठते हैं, मगर फिर हमें पता चलता है कि वो काम ठीक था। हाँ, उसको करने का अंदाज़ ज़रूर ऐसा था कि लोगों को गलत लगे, लेकिन वो काम ठीक था। और जब हमारे और तब हमारे पास सवाए पछतावे के कुछ हाथ नहीं रहता। हो सकता है तुमने जो देखा हो वो तुम्हें गलत लग रहा हो, मगर वो सही हो। मैं नहीं जानती बाज़ार में क्यों वो लड़ाई कर रहा था और क्या मकसद था, मगर मुझे आज उसको देखकर इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि वो गलत इंसान नहीं है, वो दिल का अच्छा है। बात रही वो तुम्हें पसंद करता है या नहीं, ये चीज़ तुम पे डिपेंड करती है कि तुम उसे खुद के करीब करो या दूर। मैं ये नहीं कह रही कि तुम उसे मजबूर करो खुद से मोहब्बत करने पर या तुम खुद ज़बरदस्ती उससे मोहब्बत करो, ऐसा नहीं है मेरा बच्चा। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि तुम जैसी हो वहाँ पर वैसी रहो, खुद को ना बदलो मेरी परीशे। सबका ख्याल करने वाली, सबके लिए अच्छा सोचने वाली, कोई उसे बुरा भला कह भी दे तो दिल में कोई बुराई नहीं रखती उस इंसान के लिए। हर वक्त लोगों के सामने हंसने वाली वैसी ही बन करो, मगर मैं ये नहीं चाहती कि तुम वो परीशे बन के रहो जो लोगों के सामने हंसती है मगर अकेले में रोती है, अल्लाह पाक से लाखों शिकायतें करती है। बल्कि तुम दिल से अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो जो तुम्हारे पास है। इस दुनिया में बहुत सारे लोगों के पास वो भी नहीं है, तो जो तुम्हारे पास है तुम उसका शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने तुम्हें ये सब नवाजा है।
और बात रही उस घर जाने की तो वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगे, मुझे पूरा यकीन है। और बुरहान तो वो तुम्हारी तरफ ज़रूर आएगा, तुम्हारी आदतों से, तुम्हारे अखलाक से। तुम्हें अल्लाह पे यकीन होना चाहिए कि उसने अगर तुम्हारे लिए उसे बनाया है तो कुछ बेहतर सोच कर ही बनाया होगा, क्योंकि अल्लाह पाक अपने बंदों के साथ कभी कुछ गलत नहीं करता। वो बेस्ट प्लानर है, हम जो प्लान बनाते हैं वो हमसे हज़ार गुना बेहतर प्लान बनाता है, याद रखना। वो ये कहकर कपड़े उसकी तरफ बढ़ा के सामान निकालने लगी। परीशे ने सूट थामा और वॉशरूम की तरफ जाने लगी। बादलों ने सूरज को निकलने का रास्ता नहीं दिया। मध्यम सी हवा ने पूरे मौसम को खुशगवार कर दिया। हर तरफ ठंडी हवा से फूल खिलने लगे, मगर उस घर में कोई खुशगवार हवा दाखिल ना हो सकी। ना ही इस मौसम ने किसी को अपनी तरफ मुतवज्जह किया था। परीशे बाहर भी आ जाओ, कितनी देर लगाओगी? बस आ रही हूँ मैं। वो अंदर कपड़े तब्दील करके वापस आई तो आपी को देखकर गमगीन मुस्कुराहट उनकी तरफ बढ़ाई। मेरी गुड़िया की आंखें नम क्यों हैं? वो उसकी आंखें देखकर उसकी तरफ बढ़ी। आज तो मेरी गुड़िया अपने शहजादे के पास जा रही है, तो अब इन आंखों में नमी क्यों? शहजादा? क्या आपको वाकई में लगता है कि वो शहजादा है? और अगर वो शहजादा है तो वो मेरे लिए नहीं है। उसने फ़ायज़ा की आंखों में देखकर ये अल्फाज बोले थे। क्यों भला, मेरी गुड़िया शहजादियों से कम है क्या? आपी, शहजादी और शहजादे सिर्फ कहानियों में होते हैं, हकीकत में नहीं। और अगर होते हैं तो हम जैसे लोगों के लिए कोई शहजादा नहीं आता। उसकी आंखें भीगने लगी, किनारे पर आंसू चमक रहे थे। अच्छा बस, मैं नहीं चाहती कि आज के दिन मुझे तुम्हारी आंखों से सैलाब गिरता नजर आए। वो नम आंखें लिए फ़ायज़ा को देख रही थी। सज्जाद काजी को लेके आ गया था। उसके हमरा कुछ लोग भी थे। सब लोग सहन में बैठे थे और वो वो क्या कर रहा था, क्या करने जा रहा था, क्या सोच रहा था, किसी को कोई इल्म नहीं। भाई काजी आ गया है। बुरहान को सोचों में पाकर सज्जाद ने आगे बढ़कर कंधे पर हाथ रखकर बोला। उसने एक नज़र काजी पे डाली, दूसरी नज़र अपनी माँ पे, जिसकी आंखों में खुशी थी, शायद वो खुशी जो हर माँ की आंखों में अपने बेटे की शादी देखकर आती है। तुम ठीक हो? सज्जाद ने बुरहान को मुखातिब किया। तुम्हें क्या लग रहा है? देखो जो हुआ, मैंने तुमसे कहा कि तुम्हें क्या लग रहा है। बुरहान ने संजीदा अंदाज में अपना सवाल दोहराया। वो कुछ नहीं कह सका। मैं एक ऐसे मसले में फंस गया हूँ जहाँ से मैं नहीं निकल सकता। अभी थोड़ी देर बाद मेरा उस लड़की से निकाह होने वाला है जिसको मैं जानता तक नहीं हूँ, जिसको पहली बार देखते हुए मुझे नापसंद आई थी, और तुम मुझसे पूछ रहे हो मैं ठीक हूँ। मैंने ज़िंदगी में फ़ैसला किया था किसी को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करूँगा। मैं और मेरी माँ हम दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं। और अब सज्जाद गौर से उसकी बातें सुन रहा था। एक लड़की मेरी ज़िंदगी में शामिल होने वाली है, यानी मेरी एक और जिम्मेदारी। किसी लड़की को अपनी ज़िंदगी में हरगिज़ शामिल नहीं कर सकता क्योंकि मैं ये जिम्मेदारी नहीं उठा सकता। मेरा रिश्तों से भरोसा उठ चुका है। तुम्हें क्या लगता है मुझे नहीं पता? क्या? सज्जाद ने सवालिया अंदाज में उसकी तरफ देखा कि माहम मेरे बारे में क्या फील करती है। मुझे पता है सब कुछ मेरे इल्म में है। मैंने आज तक उसको कोई तसल्ली नहीं दी क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं वो पूरी नहीं कर सकता। मुझे अफसोस इस लड़की पर है कि जिस आग में मैं जल रहा हूँ मेरे साथ अब वो भी जलेगी। मुझे खुद पर अफसोस नहीं है, मुझे उस लड़की पर रहम आ रहा है कि जिसकी ज़िंदगी अब ख़राब होने वाली है।
सज्जाद परेशान था, उसको समझ नहीं आ रहा था कि बुरहान ऐसी बातें क्यों कर रहा है। क्या हुआ है, क्या हो रहा है तुम्हारी ज़िंदगी में? वो उससे पूछने लगा तो बुरहान ने दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। सज्जाद बेचैन हो गया था। ऐसा क्या है जो ये हमें नहीं बता रहा? कुछ तो है। सज्जाद को तजस्सुस हुआ। दरवाज़ा ज़ोर से बंद हुआ। आवाज़ इतनी तेज़ थी कि वो सहम की और घबरा कर बेयकीनी से सामने खड़ी लड़की को देख रही थी। माहम, क्या हो गया तुमने मुझे? वो आगे बोलने ही लगी थी कि माहम ने आगे बढ़कर उसको चुप करवाया। बात सुनो तुम मेरी। परीशे डर से पीछे हट गई। नीचे जाकर तुम मना कर दोगी, आया तुम्हें समझ? तुम मना कर दोगी, तुम हरगिज़ नहीं करोगी। क्या क्या आप चाहती हैं कि मैं नीचे निकाह? वो आगे बोलने ही लगी थी। माहम ने उसकी कलाई पकड़कर उसको अपनी तरफ खींचा। हाँ निकाह, तुम मना करोगी, तुम नहीं कर सकती, नीचे चल के बोलोगी, आया तुम्हें समझ? उसकी आंखों में खून उतरा था, आंखें खून की तरह लाल थीं। वो गुस्से से चिल्ला के बोल रही थी। परीशे बहुत घबरा गई थी। उसका ये रूप उसने पहली बार देखा था। वो कुछ बोल ही ना पाई और वहीं बेयकीनी से उसका चेहरा देखती रही। परीशे बाहर आओ, दरवाज़ा क्यों लॉक है? फ़ायज़ा दरवाजे पे खड़ी उसको बुलाने ही आई थी। माहम ने अपने जज्बात बहुत मुश्किल से संभाले, अपने चेहरे को ठीक किया और उसका हाथ पकड़कर उसे आगे किया। घबराओ नहीं, जो कहा है वो करना। अब की बार उसने बहुत नरम लहजे में कहा। परीशे अभी तक पत्थर का मुजस्समा बनी उसका चेहरा देख रही थी। जी मैं ला ही रही थी। माहम ने बात संभाली। अच्छा आओ नीचे जल्दी, काजी साहब बुला रहे हैं, मैं लेकर आती हूँ। फ़ायज़ा जाने ही लगी थी कि परीशे का जवाब न पाकर उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। कुछ हुआ है? नहीं। उसने बहुत मुश्किल से अपने तासुरात ठीक करने चाहे। फ़ायज़ा को परेशानी हुई तो माहम को आगे भेजकर वो खुद परीशे की तरफ बढ़ी। तुम चलो, मैं लेके आती हूँ इसे। ओके कहकर पीछे खड़ी परीशे पर नज़र डालकर बाहर की तरफ जाने लगी। माशाअल्लाह, किसी की नज़र ना लगे मेरी गुड़िया को, बहुत प्यारी लग रही हो। उसने एक सोगवार मुस्कुराहट आगे बढ़ाई। अभी सीढ़ियों पर ही थे कि परीशे अचानक से रोकी। मैं आती हूँ, वो ये कहकर ऊपर चली गई। उसने शीशे में अपना चेहरा देखा और कल से लेकर आज तक के सारे मामले पर नज़र दहानी की। वो क्या करने जा रही है, ये कैसे हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, आगे क्या होगा? और माहम, वो ये क्यों चाहती है कि मैं उससे निकाह ना करूं? क्या ताल्लुक है? मुझे ये करना चाहिए, मैं गलत तो नहीं कर रही हूँ? मैं उस इंसान से निकाह करने जा रही हूँ जिसको मैं जानती तक नहीं, जिससे मुझे पहली नज़र में बहुत बुरा लगा था। उसका जैसे सर चकरा रहा था, किसी ने पत्थर उठाकर उसके सर पर ला रखा हो। नहीं, मैंने फैसला कर लिया मुझे क्या करना है। वाखिर सब उनका इंतज़ार कर रहे थे। परीशे ने अपने हवास बहाल करके बाहर की तरफ आने लगी। फ़ायज़ा का हाथ थाम कर वो कहने लगी, क्या ये सब सही हो रहा है? हाँ। वो हैरान हुई थी उसके सवाल पे। अभी थोड़ी देर पहले तो तुम सही थी। वो उसकी आंखों में देख रही थी। फ़ायज़ा ने उसका हाथ थाम कर उसे खुद के करीब किया। तुम जानती हो, हम पूरा साल पढ़ाई करते हैं और फिर हमारे इम्तिहान होते हैं, उसमें हम पास या फिर फेल होते हैं। फिर हमें रिज़ल्ट पता चलता है, मगर रिज़ल्ट सबसे लास्ट में पता चलता है। इससे पहले हमें इम्तिहान लाजमी देना होता है, वरना हम कामयाब नहीं हो पाते। वैसे ही ये ज़िंदगी भी एक इम्तिहान है। अल्लाह पाक जिसको अपने करीब करता है उस पर मुसीबतें डालता है, इम्तिहान लेता है। वक्ती तौर पे हमें वो फ़ैसला गलत लगता है या हमें ऐसा लगता है कि ये गलत हो रहा है हमारे साथ।
ऐसा क्यों होता है? आखिर हमने क्या बिगाड़ा है और हम बेसब्री करके अल्लाह पाक को नाराज़ कर देते हैं। लेकिन अगर हम ये सोचें कि जो हो रहा है अल्लाह उसमें, अल्लाह की उसमें कुछ ना कुछ मसलहत होगी तो वो हमारे लिए फ़ैसला आसान हो जाता है। क्योंकि याद रखो, इस दुनिया में अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो जो भी होता है वो अल्लाह पाक हमारे लिए करते हैं ताकि हमारा इम्तिहान ले सके। मैं तुम्हें बस यही कहूँगी कि इस इम्तिहान में हारना नहीं। इस सीढ़ियों को पार करने के बाद तुम्हारा इम्तिहान शुरू होगा। अब ये पूरे तरीके से तुम पर है कि तुम इसमें पास होती हो या फेल, मगर याद रखो रिज़ल्ट हमेशा लास्ट में मिलता है। इम्तिहान देने के बाद हमें सब्र करना होता है, इसके बाद नतीजा हमें दिया जाता है। वैसे ही आगे जो इम्तिहान तुम दोगे उसके बाद तुम्हें सब्र करना होगा और अल्लाह पाक तुम्हें इसका नतीजा बहुत जल्द देगा। वो ये कहकर आगे बढ़ने लगी तो परीशे भी इख्तियार उसके गले लगी। उसने परीशे को ज़ोर से गले लगाया और बाहर की तरफ ले जाने लगी। माहम वहाँ सुकून से सारे मामलात देख रही थी, जैसे कि उसे पूरा यकीन हो परीशे निकाह से इनकार कर देगी। सादिया बेगम ने परीशे को आते देखकर अपनी कुर्सी से उठी और बहुत प्यार से उसको सामने वाले सोफे पर बिठाया। बीच में एक हल्का सा कपड़ा लगा दिया। दूसरी तरफ नाखुश ताई बैठी थी, मगर मोहल्ले वालों के सामने मुस्कुरा रही थी। उसी पर्दे के दूसरी तरफ बुरहान अपनी अम्मी सज्जाद और कुछ लोगों के साथ बैठा था। बुरहान बेतासुर अपने जूतों की तरफ देख रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई मुजस्मा बैठा हो। बिल्कुल सुन, काजी साहब आप शुरू करें, सादिया बेगम ने ज़ोर से ऐलान किया। सब लोग सीधे होके बैठ गए। माहम की मुस्कुराहट मध्यम होती जा रही थी। उसे इस बात का यकीन था कि वो इनकार कर देगी, मगर फिर भी उसके दिल में शक उठ रहे थे। उसे यह खुशफहमी भी थी कि बुरहान मना कर देगा। शायद बुरहान, हो सकता है वो भी मुझे पसंद करता हो, मगर बता ना पा रहा हो। वो अपनी ही सोचों में गुम थी कि काजी ने अपने अल्फाज बोलना शुरू किए। वहीं आंखें नीचे किए अपने हाथों को देख रही थी। काजी ने जब सब पढ़ लिया तो बुरहान की तरफ मुतवज्जे हुआ। बुरहान को सोचों में गुम पाकर सादिया बेगम ने उसका हाथ अपने हाथ में लेकर बहुत उम्मीद से कहा, मुझे तुम पर फ़ख्र है। मुझे कोई अफसोस नहीं कि तुमने क्या किया। मुझे फ़ख्र है कि तुमने किसी की इज़्ज़त बचाने के लिए उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। वो बेतासुर चेहरे से सादिया बेगम को देख ही रहा था कि काजी के अल्फाज उसके कानों में गूंजे। सैयद बुरहान अहमद शाह वल्द सैयद अहमद शाह, आपका निकाह परीशे सिद्दीक वल्द सिद्दीक हुसैन के साथ बावज़ दो लाख रुपए हक महर सिक्का राइजुल वक्त किया जा, करवाया जा रहा है। क्या आपको कबूल है? काजी ने अपने अल्फाज ख़त्म किए तो सब बुरहान की तरफ मुतवज्जे हो गए। सहन में खामोशी थी। परीशे के पीछे माहम उम्मीद के साथ बुरहान को देख रही थी। सबको अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर उसने अपनी आंखें ऊपर की। सामने पर्दे के उस पार बैठी लड़की जिसका अक्स उसे हल्का सा नज़र आ रहा था उसे देखा। फिर एक नज़र उसने सादिया बेगम पे डाली। चंद देर की खामोशी के बाद उसने अल्फाज अदा किए, कबूल है।
उसी वक्त किसी का दिल बंद होने को था। किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट सज गई तो किसी ने बोझ उतरने पे अल्लाह का शुक्र अदा किया। काजी ने अपने अल्फाज फिर से दोहराए, उसने दोनों बार एक ही जवाब दिया, कबूल है कबूल है और कबूल है। वो सादिया बेगम और सज्जाद के चेहरे पर जो मुस्कुराहट थी वो देख पा रहा था। सामने खड़ी लड़की जिसकी आंखों से मोतियों की तरह आंसू की लड़ियां बह रही थीं, वो भी बराह रास्त देख पा रहा था। उसके बाद काजी परीशे की तरफ मुतवज्जे हुआ। शुरू करें। सज्जाद ने इजाज़त मांगी तो फ़ायज़ा ने सर उठाकर जी का जवाब दिया। काजी ने वही वही अल्फाज परीशे के लिए दोहराए। परीशे सिद्दीक वल सिद्दीक हुसैन, आपका निकाह सैयद बुरहान अहमद शाह वल सैयद अहमद शाह के साथ बावज़ दो लाख रुपए हक महर सिक्का राइजुल वक्त करवाया जा रहा है। क्या आपको कबूल है? फ़ायज़ा ने परीशे को घबराते देखकर उसका हाथ थामा। परीशे को हौसला हुआ। मध्यम आवाज़ में उसने कबूल है के अल्फाज अदा किए। जैसे और जैसे अल्फाज अदा हुए माहम पे किसी ने पहाड़ तोड़ दिया हो। वो हक्का बक्का परीशे को देख रही थी, बेयकीनी से हैरान होकर गुस्से से आग बगोला होकर आंखों में अंगारे उतर आए थे। नहीं नहीं, उसने ज़ेर लफ्ज़ ये अल्फाज अदा किए। ये ऐसा कैसे कर सकती है? ये हरगिज़, ये कैसे? उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कह रही। उसने गिलास उठाया और आगे की तरफ बढ़ने ही लगी थी कि जवेरिया ने उसको पीछे खींचा और कमरे में ले गई। तुम पागल हो गई हो क्या? कमरे में आकर दरवाज़ा बंद करके जवेरिया माहम पर चिल्लाई थी। पागल? मुझे पागल कह रही हो? हाँ मैं पागल हूँ, मैं उसके लिए पागल हूँ और ये लड़की बुरहान से शादी कर ली उसने और तुम कह रही हो कि मैं पागल हूँ। देखो आराम से पुरसकून हो जाओ। पुरसकून? पुरसकून माय फुट, मैं जान से मार डालूंगी उसको, चाहे उसके बाद मुझे जेल जाना पड़े। बहुत सुकून से जाऊंगी मैं, लेकिन उसको मैं जान से मार डालूंगी। वो गुस्से में बोले जा रही थी। जवेरिया ने उसको बहुत रोकने की कोशिश की मगर उसका गुस्सा बढ़ता ही जा रहा था। मैं बुरहान से सालों से मोहब्बत करती हूँ और ये इतनी आसानी से इसने नीचे कबूल है कह दिया। इतनी आसानी से? खुदा के लिए आहिस्ता बोलो, कोई सुन लेगा। सुनता है तो सुन ले, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं जान से मार डालूंगी उसको, मैं घर को आग लगा दूंगी, मैं सबको मार डालूंगी। वो आगे बढ़ने लगी तो जवेरिया ने एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पे रसीद किया। वो एक पल के लिए रुकी और उसकी तरफ देखने लगी। तुमने मुझे थप्पड़ मारा? हाँ मारा। तो क्या करती मैं? जवेरिया ने अब के बार गुस्से से बोला था। मैं तुमसे कह जा रही हूँ सुकून से बैठो, हम कुछ सोचते हैं तो तुम पागलों की तरह मारने की बातें कर रही हो। क्या उसको मारने से बुरहान तुम्हें मिल जाएगा और अपने घर वालों की नज़र में तुम्हारी क्या इज्जत रह जाएगी? हाँ बताओ मुझे। तुम अच्छे तरीके से जानती हो इस वक्त सवाए चुप रहने के कुछ नहीं हो सकता। उसने अपना लहजा नरम किया। तो फिर मैं क्या करूं, तुम बताओ मुझे, मैं क्या करूं? वो ज़मीन पे घुटनों के बल बैठे रो के उससे पूछ रही थी। तुम जानती हो मैं उससे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैंने दुआओं में मांगा है उसको। कोई ऐसी नमाज नहीं थी जिसमें मैंने उसको ना मांगा हो, कोई ऐसी दुआ नहीं थी जो बुरहान के बगैर मुकम्मल हो। मैंने हर उस जगह उसको मांगा जहाँ ये मुझे उम्मीद थी कि वो मुझे मिलेगा।
तुम्हें पता है मैं हमेशा उस लड़की को देखती थी तो मैं सोचती थी कितनी बदकिस्मत है ये। घर पे अम्मी हर वक्त उसको बातें सुनाती, कोई अच्छे से उससे बात नहीं करता सवाए फ़ायज़ा आपी के। मुझे उस पर तरस आता था, लेकिन आज पहली बार मुझे उस पर रश्क आ रहा है। उसका गुस्सा ठंडा पड़ गया था। गुस्से की जगह आंसुओं ने ले ली थी। मुझे लगता था बहुत बदकिस्मत है ये, मगर ये तो वो सांस लेने के लिए रुकी। जवेरिया को देखकर बोली, ऐसा क्यों होता है हम जिसको बहुत दुआओं में मांगे वो दुआओं के बावजूद हमें नहीं मिलता और कोई उसको कहीं भी ना मांगे और उसे बिन मांगे वो मिल जाता है। मैंने उसे कितनी दुआओं में मांगा, मुझे नहीं मिला, लेकिन उससे बिन मांगे वो मिल गया। मेरे साथ क्यों हुआ ऐसे, क्यों? वो अपने हाथ ज़मीन पर ज़ोर से मारते हुए रो रही थी। जवेरिया ने उसको तसल्ली दी और उसे गले लगाया। सब ठीक हो जाएगा मेरी जान, तुम सब्र रखो, सब ठीक हो जाएगा।